कि नमस्कार दोस्तों आप सभी का पार्विष्टी गैल चनल में बहुत बहुत सागत हैं दोस्तों आज आपको हम बताएंगे कि आपको राहू बेस्वार्थ दौलत कैसे देता हैं और जीवन में जो ज्यादा पावर रखता है जो ज्यादा पैसे की ग्रोथ बढ़ाता है अपने हस्त रेखा में हम देखते हैं हमारे हाथ में राहू का छेत्र कहां पे होता है और राहू कैसे अचानक से पैसे की ब्रिध्धी करते हैं और सबसे पहले अपने जीवन रेखा हमारे जो जीवन रेखा हमारे जीवन के बारे में बताती है इन तीन प्रमुक लाइनों क होना जरूरी है सबसे पहली है हमारी जीवन रेखा कहते हैं ना जीवन की सुरुआत जीवन का लक्ष हमारी जीवन ले रेखा बताती है इसी परकार सी ये मस्तिक रेखा हम कैसे बात करते हैं हम किसी बात को कितना गहरैयों तक सोचते हैं उसके बारे में बताती है और इसी पर परकार्ची है हमारी हिर्देरिखा हिर्देरिखा हमारे स्वभाओं के बारे में बताती है हमारे विचारों के बारे में बताती है हमारे प्रेम संबंधों के बारे में बताती है और इसी के साथ हाथ में अगर आपके चार परबत उठे हुए है यह चार परबत यह बुद्व क रहें और इसी के साथ यह गुरू का परवत है और यह चंद्रबा का परवत है और यह शुक्र का परवत है अगर आपके हाथ में चाहः परवत उठे हैं तो आपके लाइफ में हमयशा ग्रोध की बात होगी प्रोग्रेस की राहू का च्छेत्र है और राहू के छेत्र से हमारी भाग रेखा निकले भाग रेखा तो कहीं से भी निकल के जाके सनी के परबत पर पहुंसी, तो हमारी भाग रेखा होती है, हमारी बिजनिस रेखा होती है, हमारी तरक्की की रेखा होती है लेकिन अगर राहू के छेत्र से निकलती है और यहाँ पर एक तिर्कोर्ण से निकलती है यह तिर्कोर्ण तिर्कोर्ण जब भी राहू के छेत्र में बनता है अचानक से पैसे की ब्रिधी के बारे में बात होती है अचानक से आपको ग्रोध जैसे अचानक से आपको कहीं से लोटरी लग सकती है या अचानक से गड़ा हुआ धन मिल सकता है या अचानक से आपको पैसे की बृध्धी करता है तो वो राहू ही करता है और यहां से इसी छेतर से एक भाग रेखा चलकर सनी के परवत तक जाए तो आपको अधिक धन के बारे में बताती है और अधिक सफलता के बारे में बताती है अगर यह राहू का परवत के छेतर में यहां पर एक तिरकोड के साथ से भाग रेखा चलती है तो आपके करियर में एक नया बड़ा बदलाव होने वाला है और राहू कहते हैं न कि यात्राएं बहुत करवाता है राहू का जब भी समय आता है तो लाइफ में एक बार विदेश की यात्रावस करवाता है और जब भी हम विदेश की बात करते हैं यात्राओं की बात करते हैं तो अपने जीवन रेखा के जीवन रेखा के ही पड़ाओं पर देखते हैं जैसे कि जिवन रेखां से जबी ये रेखाई नीचे की तरफ चलती हैं, इस एज में हम एक बार अवस्य यात्राओं के बारे में सोचते हैं और यात्राई होती हैं हमारी है, तो दोफ्तों ये रही है आज की हमारी वीडियो, फिर एक नई वीडियो के साथ मिलते हैं, और झाल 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